दोस्तों ताज़ा ताज़ा हरे भरे पालक से बनाएँगे एक नाश्ता, जो स्वादिष्ट होने के साथ साथ हेल्दी भी है, झटपट बन जाता है और बनाना भी आसान है। नमस्कार दोस्तों, tanu veg kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, recipe देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, recipe को शुरू से आखिरी तक पूरा देखिएगा। हाँ जी, ये हैं गर्मा गर्म पालक की मज़ेदार पूरियाँ, जिसको हम अचार से, सब्जी से या फिर दही से एंजॉय कर सकते हैं, झटपट बन जाती हैं। तो आइए इसकी recipe देख लेते हैं। कुछ ताज़ा पालक लिया है, जिसके मोटे-मोटे डंठल काट कर अलग कर दिए हैं और दो तीन बार पानी में धोकर साफ कर लिया है। अब इस पालक को उबलने रखेंगे। आधा ग्लास पानी लेकर पाँच मिनट धीमी आंच पर उबाल लेंगे। उबलने के बाद पालक इस तरह का हो जाएगा और जो पालक उबालने का पानी है उसको भी रख लेंगे, वो भी काम आएगा, क्योंकि पालक के कुछ न्यूट्रिएंट्स इस पानी में भी आ जाते हैं। अब इस पानी से आटा बनाइए या किसी सूप में डालिए या सब्जी में डालिए। अब एक फोक से इस तरह से पालक को मैश कर लेंगे। या तो आप इसी तरह से मैश किए हुए पालक को आटे में मिलाकर पूरी का आटा बना सकते हैं, या फिर मिक्सी के ग्राइंडर में डालकर पेस्ट बनाकर पूरी में उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, पालक की पूरी कई तरह से बनाई जाती हैं, जिसमें से एक recipe मैं शेयर कर रही हूँ। ये पालक का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब इस पालक के पेस्ट को निकाल कर रख लेंगे और मिक्सी के ग्राइंडर जार में जो भी पालक लगी हुई है उसमें थोड़ा पानी डालेंगे और हिलाकर कलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि पूरी का आटा बनाते समय जितने पानी की जरूरत होगी तो इस पानी को उपयोग में ला सकते हैं। ये पानी भी निकाल कर एक बर्तन में रख लिया है। दोस्तों, recipe अच्छी लग रही तो प्लीज लाइक करिएगा। अब एक बड़े बर्तन में दो कप आटा लिया है। आटे को छलनी से छान लिया है। आटा छानने से आटे में गांठें नहीं होती हैं। आधा चम्मच नमक डाल दिया है, आधा कप बेसन डाल दिया है। बेसन को भी पहले से छान लिया है। अब जो पालक का पेस्ट बनाया था उसको दो से तीन चम्मच इसमें मिला देना है। जिस बर्तन में भी पालक का पेस्ट था उसमें थोड़ा पानी डालकर हिलाकर इसमें डाल देना है। दोस्तों, पानी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे क्योंकि पालक डालने से भी आटे में कम पानी लगेगा। हाथ से जिस तरह से पूरी का आटा बनाते हैं इतना कड़ा आटा बना लेना है। जैसा रोटी का आटा बनाते हैं उससे थोड़ा सख्त होना चाहिए। दोस्तों, कभी भी पूरी का आटा बनाते हैं तो उसमें अगर नमक डाला हुआ है तो आटे को पाँच से दस मिनट के अलावा ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, नहीं तो आटा ढीला हो जाता है, थोड़ा पतला हो जाता है। इसलिए आटे को पाँच मिनट का रेस्ट देकर इस तरह से रोल कर लेना है। दो भाग करके बराबर हिस्से कर लेंगे और एक रोलिंग बोर्ड पर उसको रोल करेंगे। थोड़े से तेल की चिकनाई लगाकर इस तरह से तैयार कर लेंगे और दो तीन बार इस तरह से रोल करके हथेली से मसल कर आटा चिकना कर लेंगे। अब इस आटे की बराबर आकार की पेड़े बना लेने हैं। चाकू से या हाथ से बराबर आकार के पेड़े काट कर रख लेंगे। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। recipe को पूरा देखिएगा। अब हथेली के बीच में लेकर इस तरह से रोल कर लेना है और चिकनी लोइयां बनाकर तैयार कर लेनी है। पूरियां तलने से पहले ये तैयारी पूरी करके रखना है। इन लोइयों पर थोड़ी तेल की चिकनाई लगाकर रखना है जिससे आपस में चिपकेंगी नहीं। इस तरह से सारे आटे की लोइयां बनाकर तैयार कर लेनी है। रोलिंग बोर्ड पर थोड़ा सा तेल की चिकनाई लगाएंगे और एक लोई उठाकर सेंटर में रखकर इस तरह से बेलते हुए आगे बढ़ाएंगे। इस तरह जितनी भी लोइयां तैयार करी हैं उन सभी की पूरियां बेलकर रख लेंगे। पूरियों को हल्के हाथ से आगे बढ़ाना है। पूरी के किनारे दबाते हुए पतली पूरियां बेलना है। पूरियों को इवनली बेलना है, कहीं मोटा कहीं पतला नहीं होना चाहिए, नहीं तो पूरी फूलेगी नहीं। अब एक कढ़ाई गरम करेंगे जिसमें तेल या घी डालकर पूरियां तलने के लिए कढ़ाई का तापमान कितना है, अगर सही तापमान है, गोली ऊपर आ रही है तो एक एक करके पूरियां छोड़ते जाएंगे और प्रेस करते हुए इस तरह से किनारे दबाएंगे जिससे पूरी फूल जाती है। तेल में पूरी छोड़ते समय दोस्तों ध्यान देने की बात है कि कढ़ाई का तापमान सही होना चाहिए। अगर आंच धीमी होगी तो पूरी फूलेगी नहीं और ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेगी। कढ़ाई का तापमान मध्यम से धीमा करते हुए पूरी को तल लेना है। दोनों तरफ से गोल्डन कर लेंगे। अगर आप सही ट्रिक के साथ पूरी तलते हैं तो कम से कम तेल या घी में आपकी सभी पूरियां तल जाएंगी। तो दोस्तों इस तरह से सभी पालक की पूरियां बनाकर तैयार कर ली हैं। दोस्तों अगर आप भी खाना चाहते हैं गर्मा गर्म पालक पूरी तो बना लीजिए।
अगर recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करिएगा। एक और नई recipe कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए tanu veg kitchen. Thanks for watching.